Hello everyone, first of all all the best, best of luck for JEE Mains 2020। Finally 2020 का एग्जाम्स हो रहा है और बहुत कश्मकश थी, बहुत ज्यादा कंफ्यूजन था और नो डाउट कि मुझे, मैं ये बोल सकता हूं कि कई बच्चे इस सिचुएशन, काफी पैनिक सिचुएशन रही आखिरी एक हफ्ते में कि कहीं एग्जाम पोस्टपोन तो नहीं हो जाएगा, होगा, ये कश्मकश तो चलती रही और पिछले कई बार ऐसा हुआ तो इसलिए ऐसा लग रहा था, पर फिर भी इस बार सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर के बाद और एनटीए ने भी क्लियर कर दिया था कि नहीं पोस्टपोन नहीं करेंगे। उसके बहुत सारे रीजन है, अगर आप जेन्युइनली समझेंगे, समझेंगे तो आप समझ पाएंगे कि हाँ ये एग्जाम होना कितना जरूरी था, क्योंकि अगर एग्जाम होता है तो नंबर वन आप जेईई एडवांस के लिए क्वालिफाई होते हैं। फिर जनवरी में जिन बच्चों ने बहुत अच्छा स्कोर किया उनके लिए भी जेईई एडवांस का एक ऑप्शन खुलता है। जेईई एडवांस के बाद एकेडमिक सेशन स्टार्ट होता है, नहीं तो आप सोचिए कितना लॉस होता। तो ये कई सारे रीजन थे, अपनी गवर्नमेंट ने सोच के ये सब करा। तो अब मैं यही बोलूंगा कि फाइनली अब हमें इस बात के लिए अपने आप को तैयार रखना है। इनफैक्ट आप तैयार हो गए होंगे मेंटली, पर फिर भी कुछ चीजें हम सुनते हैं तो कहीं ना कहीं मोटिवेट होते हैं। तो इस सेशन का पर्पज ही यही है कि आप पॉजिटिवली मोटिवेट होके, आपको सब आता है, बिल्कुल मत सोचिए, क्योंकि कई बच्चे ऐसे हो सकते हैं कि जो ये सोच रहे होंगे हो सकता है पोस्टपोन हो जाए, हो सकता है हो जाए और नहीं हो। इस चक्कर में जो पढ़ाई में कंसंट्रेशन था वो कई लोगों का नहीं बन पाया होगा, ये जेन्युइन बात है। बट मैं आप बोलूंगा कि आपने एक अच्छी बात है कि पढ़ाई तो की होगी, ऐसा नहीं हो सकता कि पढ़ाई नहीं की हो, पढ़ाई की होगी आपने और उस पढ़ाई का आपको कल अपना यूटिलाइज करना है। तो उसके लिए एक ही तरीका है कि आज की रात और अगले जिस दिन भी आपका एग्जाम है उसकी एक रात पहले एक बहुत अच्छी नींद लीजिए, क्योंकि अच्छी नींद एक अच्छा रिजल्ट दे सकती है, क्योंकि जितने आप फ्रेश होंगे उतना अच्छा परफॉर्म करके आएंगे, ये बिल्कुल श्योर है। और दूसरा, पेपर के पहले दिन या पेपर के कुछ घंटे पहले नहीं पढ़ना चाहिए, ये मैं हमेशा कहता हूं और फिर बोलूंगा, क्योंकि पेपर के पहले पढ़ने का सबसे बड़ा जो ड्रॉबैक होता है वो ये होता है कि हमने जो करंट में पढ़ा है वो तो हमारे दिमाग में रहता है, पर बाकी चीजों का रिकॉल टाइमिंग बढ़ जाता है जो ठीक नहीं है। दूसरा, इस बार का पेपर टफ आए, इजी आए, मीडियम लेवल का आए, आप तो हर अपने आप को तैयार रखिए, कुछ मत सोचिए। पर फिर भी मुझे ऐसा लगता है कि एनसीईआरटी पे बेस्ड होगा पेपर, बहुत टफ होने के चांसेस कम है, पर कैसा भी है कोई माइंडसेट करके मत जाइए। बस एक चीज ध्यान रखिए कि सेंटर पे बहुत टाइम पे पहुंचिए। नो डाउट कई जगह पे ट्रांसपोर्टेशन प्रॉब्लम है, पर अच्छी बात यह भी है कि कई सारी गवर्नमेंट ने, स्टेट गवर्नमेंट ने ये डिक्लेयर किया है कि आपको ट्रांसपोर्टेशन फ्री दिया जाएगा। कई सारी एनजीओज और नेटवर्किंग सोसाइटीज हैं जो, उन्होंने भी बोला है कि आपको जेईई के सेंटर तक पहुंचाया जाएगा। इवन कुछ गवर्नमेंट ने बोला है कि आपके पास अगर एडमिट कार्ड है स्टेट गवर्नमेंट ने, तो आप अपने सेंटर तक जा सकते हैं फ्री ऑफ कॉस्ट। तो आपको, आप अपने सेंटर तक बिल्कुल पहुंचेंगे, अच्छे से पहुंचेंगे, एक पॉजिटिव माइंड से पहुंचिए, अपने साथ सैनिटाइजर्स, अपना आईडी प्रूफ, अपने साथ मास्क, बल्कि दो मास्क ले जाइए, बारिश का समय है, बिल्कुल प्रिकॉशन के साथ आईडी, ये सब चीजों को अच्छे से प्रॉपर पॉलिथीन में रखिए, सैनिटाइजर का बराबर यूज करिए, दूर रहिए लोगों से। देखिए एक चीज हमेशा याद रखिए कि सबसे इंपॉर्टेंट चीज है, अनलॉक तो सब हो चुका है, अब हम सब लोग एक ही चीज पे फोकस है कि हम जितना अपने आप को सेफ रख सकें, वही एक तरीका है। और देखिए अभी कुछ गवर्नमेंट, जैसे यूपी गवर्नमेंट ने बीएचयू का एग्जाम लिया, उसके पहले बीएड का, बहुत अच्छे से हुआ, बच्चों ने एग्जाम दिए। जो मेरे उनसे बात हुई तो उन्होंने बोला सर सेंटर पे बहुत प्रिकॉशन रखा है, ऑलरेडी सेंटर्स पे बच्चे कम कम जाएंगे, अंदर जाना और बाहर निकलना, भीड़ होना, ये सब चीजों को वो अवॉइड करेंगे, पर आपको भी रिस्पॉन्सिबिलिटी के साथ करना है। इसके अलावा कल जब पेपर आएगा तो काफी कुछ सिचुएशन क्लियर हो जाएगी कि अगली शिफ्ट या अगले दिनों में क्या आएगा। तो आपका कल या कल के बाद जब भी पेपर हो, मैं एक चीज बोलूंगा, सबसे पहले माइंड को इस बात के लिए 100% तैयार तो कर ही चुके होंगे, इस बात के लिए भी तैयार कर लीजिए कि मुझे सब आता है। जब आप ये जैसे ही तैयार करेंगे, मैं आपको बोलूंगा एक बात बिल्कुल सच कि जो आप भूल भी रहोगे ना वो भी सब रिकॉल हो जाएगा। पेपर को देखने के बाद बिल्कुल पीसफुल माइंड से पूरे पेपर को समझें। कई बार पेपर देख के एकदम से लगता नहीं बन रहा, पर आपको वो नहीं सोचना, आपको ये देखना है क्या बन रहा है। फर्स्ट वन आवर बहुत कुछ डिसाइड करता है कि बचा हुआ पेपर कैसे होगा। तीन पार्ट में पेपर को डिवाइड करिए, one hour, two hour, three hour. First one hour में वही करिए जो आता है, सेकंड आवर में जो क्वेश्चन टू थ्री स्टेप के हो, थर्ड आवर में आप उन पे जाइए जहां पर आपको टाइम लग रहा है। अगर थर्ड आवर वाले क्वेश्चन फर्स्ट आवर में हो गए तो फिर कई बार हम बहुत पीछे हो जाते हैं, ये बिल्कुल रियलिस्टिक बात है। और कई बार हम ऐसे चांस ले लेते हैं, कई बच्चे ऐसा करते हैं, अरे चलो देख लेते हैं टफ, ये तो आता है, ये तो बाद में कर लेंगे। ऐसा कभी मत करिए, जो आता है उसे पहले ही करिए। ये बहुत कॉमनली मिस्टेक होती है कि ये तो आता है बाद में कर लेंगे, ये ट्राई कर लेते शायद बन जाए। नो, पेपर देने का तरीका अलग होता है और सेल्फ स्टडी का तरीका अलग होता है। आपका माइंडसेट बिल्कुल इस बात के लिए तैयार होना चाहिए कि मुझे पेपर में जो आता है वही पहले करूंगा। केमिस्ट्री के टाइम को सेव करके फिजिक्स मैथ्स में दीजिए। और एक अच्छी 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 बात है कि एग्जाम हो रहा है, अभी इसके बाद फिर एनडीए का एग्जाम है, फिर नीट का एग्जाम है, उसके बाद निमसेट का भी एग्जाम होगा, तो धीरे धीरे एग्जाम्स होंगे तो एकेडमिक चीजें आगे बढ़ेंगी और आप लोग भी मूव करेंगे। नहीं तो वही कंफ्यूजन, ये कंफ्यूजन सोचिए कब से अप्रैल से आपके साथ चल रहा है, और अगर अभी भी पोस्टपोन्ड होता तो ये कंफ्यूजन फिर होता, अगर पोस्टपोन्ड होता तो फिर कब, फिर कब, तो फिर कब, ये ऐसे चलते चलते रहने से अच्छा है कि आप भी एक माइंडसेट के साथ आगे बढ़ेंगे। मैं बिल्कुल श्योर हूं कि आप बहुत अच्छा पेपर देके आएंगे। अच्छा पेपर दीजिए, खुश रहिए, बिल्कुल निगेटिव थॉट्स अपने मन से दिमाग से निकाल दीजिए, बहुत ही पॉजिटिव माइंड से कल पेपर दीजिए, कल या आने वाले दिनों में। और जो पेपर आएगा उसके अकॉर्डिंग, अगर मान लीजिए पेपर के कुछ क्वेश्चन, क्योंकि अभी तक क्या होता था स्टूडेंट सीधे मिलने आ जाते थे, पर फिर भी अगर कुछ क्वेश्चन आएंगे तो मैं आपके साथ जरूर शेयर करूंगा, जिससे कि आने वाले सेशंस में, आने वाले दिनों में जो जेई का पेपर है उससे आपको आइडिया मिले। और एक बात मैं बिल्कुल क्लियर बोल दूं, कि पेपर जेई का कभी टफ नहीं होता, लॉजिकल होता है। आप थोड़ा उसको लॉजिकल तरीके से देखिए कि क्या तरीका, क्यों पूछा है ये क्वेश्चन। अगर ये दिमाग में आ गया आप उसकी कहीं ना कहीं ट्रिक अप्रोच निकाल लेंगे। फेवरेबल टॉपिक ही पहले लें, फिर अनफेवरेबल पर जाएं। All the best, take care. बिल्कुल बहुत ही खुश रह के जाएं, बेस्ट ऑफ लक, और सारे प्रिकॉशन लेके आप घर से निकलिए और अपना भी ध्यान रखिए और अपनों का भी ध्यान रखिए। Thank you and all the best.